हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टो अवर नीई वीडियो आफ सुजलान एनरजी, हमारा पिछले देर साल में सबसे बड़ा मल्टिवागर साभित हुआ है और पर्टिक्टिकुलर्ल ये पेनी स्टॉक मल्टिवागर साभित हुआ है 5 रुपीज से यह particular share जो है already 84.29 की जरनी तेय कर चुका है आप सोच सकते हो 5 रुपीज पर share से 84.29 रुपीज का हाई इसने बनाए कितने जबरदस return इसने दीए हमें हम continuously इसके बारे में important update जो भी market में आते हैं वो आप लोग साथ share करते रहते हैं और उसी बीच आज भी हमें एक 5% का upper circuit इस particular stock में लगता हो दिखा इसके पीछे क्या reason है वो quickly cover करते है बड़ फ्रेंड्स उसके पहले request करना चाहूंगा ऐसे ही stock जब penny prices में होते है उसी समय identify करने के लिए चैनल को subscribe कीजिए क्योंकि हम ऐसे ही stock cover करते है जिनकी prices काफी कम होती है और उनमें potential होता है आगे जाकि अच्छा कासा करने का और उसी से related जो news और updates होते है company की बड़ी decisions होती है वो आप लोग साथ share करते है जो आपको आपको आपके analysis में help करती है तो जल्दी से subscribe कीजिए और start करते है हमरे update के साथ आज के तो update आप कुछ इस तरीके से है सुजलान energy raises after bagging 1166 megawatt wind energy project from ENTPC green ENTPC green से जो है friends फिर से एक बहुत बड़ा order सुजलान energy को मिला है अगर आपको देड़ साल की journey याद होगी friends तो सुजलान energy को continuously order मिल रहे है और उनका order book जो है काफी बड़ी मातरा में अभी जो है focus में है because green energy को लेकि काफी जादा implementation और यहाँ पर execution start हो चुका है इंडिया में बहुत लंबे समय से और उसी का benefit ultimately सुजलान energy के share में हमें देखने को मिल रहा है because यह सारे equipment already company supply करती है जो green energy में required होते है अब NTPC की यह order के साथ order book और थोड़ा strong बन चुका है सुजलान energy का और recent times के अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि सुजलान energy ने almost net profit 302 करोड का दर्श किया था financial year Q1 में इस बार जो Q1 हुआ था और जो कि Q1 2024 से almost 100.90 करोड का जादा है तो यहाँ पर अगर आप देखोगे इतने बड़े order back to back मिलते है और उसका execution स्टार्ट होता है तो definitely सुजलान energy को उसका benefit होता है हमें देखने को मिल रहा है but recent three quarter से देखिए mutual fund 1.33 से बढ़ा के 3.82 इन्हों ने जून में holding बढ़ा दिया है यहाँ पर अगर अगर आप other domestic institutions की बात करोंगे तो उन्होंने भी 4.44 से holding 5.34 बढ़ा दिया है FIS की बात करेंगे तो FIS इस particular stock में continuously हमें buying करते हैं दिख रहे तो अगर आप देखोगे mutual fund, DAIS और FIS buying ही करते हैं हमें दिख रहे definitely इतने aggressive buying अगर 7.80 परसंट से FIS ने 21.53 परसंट के holding बढ़ा दी है तो stake किसने बेचे होंगे आप सोची सकते हो तो retail investors ही ऐसे है friends जोनोंने continuously stakes बेचे है because यह journey जो है काफी अच्छी थी और यहाँ पर definitely expected है कि बहुत लोगों को अच्छा का सब profit होता होगा और वो profit time to time book भी कर रहे होंगे और उसी के वज़े से हमें retail investors की holding गट्ती भी दिख रही है तो ultimately यह profit booking का ही train हमें देखने को मिल रहा है retail investors की तरफ से तो यही important update था friends सुझलोन energy से related thank you so much for watching this video झाल